है ना, बिल्कुल मार्केट के जैसी Frooti दिख रही है ना, लजीज एकदम। और ये दो चीज़ों से बनेगी और बहुत सस्ते में, बहुत ही आसान तरीके से, तो वीडियो में बने रहिएगा।
Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
इसे बनाने के लिए हमें दो ही चीज़ चाहिए, आम कच्चा और पका हुआ। तो मेरे पास ये जो पका हुआ आम है ये करीब आधा किलो का आम है और यहाँ पर साथ ही आप देख रहे होंगे 250 ग्राम दो यानी कि छोटे से कच्चे आम है। तो आपको क्या करना है, जितना लेना है आपको पका आम उसका आधा लेना है आपको कच्चा आम। यानी कि अगर आप ले रहे हैं एक किलो पका हुआ आम तो आधा किलो कच्चा हुआ आम लेना है। उसे आपको अच्छे से धो करके छील लेना है, जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं। फिर आप उसका बीज निकाल दीजिए और गूदा यानी कि पल्प बाहर कर लीजिए। ये काम दोनों आम के साथ में आपको करना है, कच्चे आम और पके आम के साथ में। अब मैंने इसे एक भगोने में डाल लिया है गूदे को यानी कि पल्प को। इसमें डाल दिया है 250 ग्राम पानी। गैस को ऑन करेंगे और इसे रख लेते हैं। अब हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि जो आम के टुकड़े हैं वो पूरी तरह से गल नहीं जाते या पूरी तरह से सॉफ्ट ना हो जाएं। तो अब देखिए ये यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट हैं, तो मैं देख लेती हूँ इसे चम्मच में एक टुकड़ा उठा करके। आपको दिखने पर भी मालूम पड़ेगा कि ये काफ़ी गल गए हैं। तो एक चम्मच लीजिए या एक चाकू लीजिए, उससे भी आप श्योर कर सकते हैं। ये अच्छे से मैश हो जा रहे हैं पूरी तरह से, एकदम क्रीमी मैश हो रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को थोड़ा धीमा करेंगे और शक्कर ऐड करेंगे। तो इसमें 250 ग्राम के लगभग ही मैंने चीनी डाली हुई है, क्योंकि कच्चा आम डाला है तो उसे भी बैलेंस करना है। अब शक्कर डालने के बाद में मीडियम फ्लेम पर 4-5 मिनट आप पका लीजिए। शक्कर डालने के बाद में ये थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा, जैसे कि ये चाशनी के जैसे बनेगा। तो जब ये गाढ़ा हो जाएगा, चाशनी भी गाढ़ी गाढ़ी दिखने लगेगी, 4 से 5 मिनट हो जाएंगे तब हम गैस को बंद कर लेंगे और थोड़ा सा इसे ठंडा होने देंगे, बिल्कुल थोड़ा, यही 2-3 मिनट के लिए। इसके बाद एक बड़ा मैंने देखिए यहाँ पर लिया हुआ है बोल, मिक्सिंग बोल ले लीजिए आप, कोई जग ले सकते हैं, कोई और बर्तन ले सकते हैं। इसमें मैंने छन्नी रखी हुई है, छन्नी के थ्रू हम इसका जो पल्प है वो निकालेंगे। छन्नी के थ्रू निकालने से ये होगा कि आप मिक्सी में डबल प्रोसेस करने से बच जाएंगे, इसका बढ़िया पल्प मिक्स भी हो जाएगा और साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा जो थोड़ा सा खुरदुरा रेशा होगा, छिलका वगैरह होगा या कोई और चीज़ होगी वो इसमें छन्नी में रह जाएगी। तो आपको चम्मच से दबाते हुए इसी तरह से सारा पल्प निकाल लेना है कटोरे में। अगर आप मिक्सी में पीसते तो पहले आपको सारा मिक्सी में पीसना पड़ता, फिर आपको छन्नी में फिर से छानना ही पड़ता है, इसलिए मैंने मिक्सी का इस्तेमाल नहीं किया है। देखिए एकदम गाढ़ा पल्प हमारे पास है, इसे अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। सभी लोगों के पास में मिक्सी नहीं होती है, इसलिए मैंने छन्नी से बताया है कि ऐसे जिनके पास मिक्सी नहीं है वो भी बड़ी आराम से बना सकते हैं mango fruity.
तो अब इसमें देखिए काफ़ी गाढ़ा है पल्प, तो विस्कर की सहायता से मैंने इसे कर दिया है। उससे थोड़ा टाइम लगता है चम्मच से, जल्दी हो जाए इसलिए मैंने यहाँ विस्कर का इस्तेमाल कर लिया है। अच्छे से इसे दो चार सेकंड के लिए विस्क कर दिया है तो एकदम बढ़िया ये मिक्स हो गया। आप देखिए कितना स्मूथ है ये पेस्ट या फिर ये जो हमारे पास प्यूरी है। अब हमें डालना है इसमें पानी, एकदम ठंडा ठंडा फ्रिज का निकला हुआ पानी एक लीटर के लगभग हम डाल देंगे। या फिर इसको चेक कर लीजिए, अगर ज़्यादा मीठा है तो और पानी डालिए इसमें। इसको बिल्कुल पतला बनाना होता है, जैसे आप बाज़ार से Frooti लाते हैं ना, वो छोटे छोटे शैशे आते हैं जो दस दस रुपये वाले, वो कितनी पतली होती है, बिल्कुल वैसे ही करना है हमें, इसे गाढ़ा नहीं रखना है ज़्यादा। इसमें और पानी आप ऐड कर लीजिएगा। मैं इसमें कुछ बर्फ़ के टुकड़े भी डाल रही हूँ थोड़ा एक्स्ट्रा चिल्डनेस के लिए और ज़्यादा, क्योंकि Frooti और कोल्ड ड्रिंक काफ़ी ठंडे पिए जाते हैं और वैसे ही अच्छे लगते हैं। मैंने इसमें एक से डेढ़ लीटर के लगभग पानी मिलाया है, तो टोटल अब हमारे दो लीटर के लगभग Frooti तैयार हो चुकी है, बनकर एकदम गाढ़ी fresh and juicy fruity. अब देखिए यहाँ ग्लास लिए हैं, सर्विंग ग्लासेस दो। अब इसमें हम एक चम्मच की सहायता से एक बार फिर से इसे मिक्स करेंगे और सर्व कर लेते हैं। यकीन मानिए मार्केट से ये कहीं ज़्यादा टेस्टी है। मैंने इसे टेस्ट करके देखा, पी के देखा, तो सच में मैंने पहली बार बनाया, मुझे यकीन नहीं हुआ कि इतनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। इसे आप भर लीजिए बॉटल में और इसे ताज़ा ताज़ा ही एक दो दिन में ख़त्म कर डालिए पी करके। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को अगर आपने एंजॉय किया हो तो ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, मेरी रिक्वेस्ट है। और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी सी वीडियोज़ आपके लिए आने वाली हैं बिल्कुल कम टाइम में।